बिल्फ मिल्लाय रहं रहीम, आज मैं आपके लिए जो रेञेपी लेकि आई वह हैं, मसाला पनीर बनाने की रेसिपि में कम ही मसाला के अंदर, मसाला पनीर बनाने की रेसिपि आपके सार्षज अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा इसे शेयर करें यह मसाला पनीर हमने बहुत यह आसान तरीके से बनाया है इसके लिए सबसे पहले हमें एक पैन लेना है इसके अंदर दो टीस्पून ओईल को गरम करना है आदा इसके अंदर दो टीस्पून अधिरत लसून का पैस्ट एट करेंगे और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे यह देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है हाफ टीस्पून नमक नमक टेस्ट के अकोडिंग यह एट कीजिएगा दो टीस्पून पीसावा धनिया गेस को लोफ लेम पर रखेंगे हाफ टीस्पून हल्दी पॉडर एक टीस्पून लालमिश पॉडर ये देखी में इसके अंदेर ज़्यादा मसाला एट नहीं किया है दो टीस्पून दही एट करेंगे ये मेंने बहुत जल्दी रेसिपी बना के तैयार की है अब हम मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखी अभी तक इसके अंदर ओईल नहीं दिख रहा है इसके बाद इसके अंदर ओईल काफी छूट जाएगा मेंने इसके अंदर ज्यादा ना मसालों का इस्तिमाल किया है ना ही ओईल का ये देखिए हमार ओईल अच्छे से छूटने लग गए है इसके अंदर ये देखिए ये मैंने हाफ टी स्पून गरम मसाला एड़ किया है और हाफ टी स्पून इसके अंदर मैंने जो पनीर मसाला आता है वो एड़ किया है आदा कप मलई एड़ करेंगे दो बड़े ती स्पून जितनी अब हम इसके अंदर पनीर एड़ कर देंगे पनीर को बस मैंने चोटे चोटे टुकड़े में काटा है ये देखिए हमारा मसाला पनीर अच्छे से तयार होने लगा है तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेट करकर जबुदा करके जबुदाएगा तो देखिए हमारे सेपी बनके तयार है आपको आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेट करके जरूर बताएगा में चैनल को लाइक करना सस्क्राइब करना और इसे जदा से जदा शेयर करना कम ही मसालों के अंदर कम ही ओईल के अंदर मेरा मसाला पनीर बनके तयार हो गया है अपये से पिजरू टाइगी जिया